Hello everyone, welcome back to my channel Digital Mastering. So we are here to continue with uh, famous personalities in politics. कल मैंने आपको एक लेक्चर पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ के रिलेटेड बताया था, जिसमें मैंने आपको मेन मेन पर्सनालिटीज़ जो है वो पढ़ाई थी। उसके बाद आज का लेक्चर जो है, आज हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़, और उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में और दो तीन इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ पढ़ेंगे। शॉर्ट शॉर्ट मैं यहाँ पर पढ़ाऊँगा आपको ताकि आपको याद रह जाए। चलिए कंटिन्यू करते हैं। अगर आप नए आ रहे हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब कीजिए, और अगर पहले से ही जुड़े हुए हैं मेरे साथ तो शेयर कीजिए और लाइक कीजिए वीडियो को, और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए। जो भी मैं क्वेश्चंस बीच बीच में मैं क्वेश्चंस आपके लिए छोड़ता हूँ, वो क्वेश्चंस आप मुझे, उसके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट कर स्टार्ट करते हैं आज का, आज की इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी पहली सुषमा स्वराज। सुषमा स्वराज जो कि एक फेमस पॉलिटिशियन थी। बर्थ डेट फरवरी चौदह नाइनटीन फिफ्टी टू, इनकी डेथ कब हुई थी? अगस्त six two zero one nine, अगस्त 2019 को इनकी डेथ हुई थी। अगस्त six two zero one nine को इनकी डेथ हुई थी। उसके बाद जो है ये सुप्रीम कोर्ट की लॉयर रह चुकी है, सुप्रीम कोर्ट लॉयर, और उसके साथ साथ एक बीजेपी लीडर थी। इसने सेवरल मिनिस्ट्रीज़ को जो है हेड किया है, उसमें रोल किया है, जैसे external affairs information and broadcasting, उसको नेम दिया, नाम दिया जाता है best loved politician by Wall Street Journal. Wall Street Journal जो है उसके द्वारा इसको बेस्ट लव्ड पॉलिटिशियन कहा जाता है। Swaraj was known for her prompt assistance to Indians in emergency situations abroad and was awarded, और इसको इसके बाद पद्म विभूषण मिला था जब इनकी डेथ हुई थी। आफ्टर डेथ इनको पद्म विभूषण मिला था। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू जो कि फर्स्ट पीएम ऑफ इंडिया हैं, याद रखना इम्पोर्टेंट है, फर्स्ट पीएम ऑफ इंडिया कौन रह चुके हैं, तो ऑप्शन होना चाहिए जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जो है वो पहले प्रधानमंत्री रह चुके हैं इंडिया के, एंड फ्रीडम फाइटर, ये एक फ्रीडम फाइटर भी थे। बर्थ क्या है इनका, चौदह नवंबर 1889 को इनके बर्थ हुई थी, और इनकी डेथ कब हुई थी, मई 27 1964 को। Jawaharlal Nehru was one of the central figures of Indian independence movement along with personalities like Mahatma Gandhi. He became the first Prime Minister of India and left behind such a legacy that his direct descendants continue to play an important role in Indian politics. ये पहले प्रधानमंत्री रह चुके हैं इंडिया के, और उसके बाद जो है इन्होंने साख्त डाली हुई है, और उसके बाद जो है इसके डिसेंडेंट जो है उन्होंने कंटिन्यू किया पॉलिटिक्स को।
उसके बाद नेक्स्ट बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक जो कि एक इंडियन टीचर थे और एक पॉलिटिशियन भी रह चुके हैं। ये आपको जब आप फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ेंगे तो फ्रीडम स्ट्रगल में भी जो हिस्ट्री आपको पढ़नी है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ इन हिस्ट्री, वहाँ पर यहाँ ये इनमें से कुछ पर्सनैलिटीज़ हैं जो हैं वो कंटिन्यू हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि कुछ पर्सनैलिटीज़ इनमें ऐसी हैं जिन्होंने हिस्ट्री जो, जो फाइट की हुई है, जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट या किसी और मूवमेंट के लिए जो है कार्य किया हुआ है। तो आप याद रखिए, तभी मैं आपको यहाँ पर जो है इसके साथ डिस्क्रिप्शन भी लाया हूँ। जो ये डिस्क्रिप्शन है ये इसीलिए है। उसके बाद जो है इनका जन्म कब हुआ था? जुलाई 23 1856। डेथ कब हुई थी? अगस्त 1 1920। और ये क्या थे? ये एक इंडियन नेशनलिस्ट थे, फ्रीडम फाइटर थे। बाल गंगाधर तिलक को जो है इसको किस नाम से जाना जाता है? लोकमान्य तिलक। लोकमान्य, लोकमान्य तिलक इसको नाम, इसको किस नाम से जानते हैं? लोकमान्य तिलक। अगर ऑप्शन आ सकता है कि कौन से ऐसे लीडर है जिसको लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाता है, वहाँ पर चार ऑप्शन दिए होंगे, चारों ऑप्शन में आपको चुनना है कौन सा? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक याद रखना, इसको लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाता है। Promoted the concept of Swaraj और सेल्फ रूल। इसी ने कौन सा कंसेप्ट दिया था? स्वराज, या जिसको हम सेल्फ रूल कहते हैं। ये पार्ट रह चुके हैं किसके? फ्रीडम फाइटर ट्रियो। ट्रियो में कौन कौन आता है? Lal, Bal and Pal. Lal, Bal and Pal, along with fellow Indian National Congress members Lal, Lala Lajpat Rai and Bipin Chandra Pal. तो ये जो है कौन कौन रह चुके हैं ट्रियो जो फ्रीडम फाइटर्स रह चुके थे वो थे लाल, पहले यही थे जिनको मैंने आपको बोला, बाल गंगाधर तिलक, उसके साथ दो थे लाला लाजपत राय एंड बिपिन चंद्र पाल। उसके बाद नेक्स्ट राजेंद्र प्रसाद जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं, जो कि प्रेसिडेंट रह चुके हैं इंडिया के। और इनकी जो बर्थ, इनकी जो इनका जो जन्म है वो कब हुआ था? दिसंबर three nine eighteen eighty four. Death कब हुई थी? February twenty eight nineteen sixty three. पर इम्पॉर्टेंट किस कारण से है ये? Rajendra Prasad was India's first and longest tenured president. ये first as well as longest tenured president, यानी कि ये पहले ऐसे प्रेसिडेंट थे जिन्होंने बहुत समय तक जो है प्रेसिडेंटशिप जो है जो रूल है प्रेसिडेंट या प्रेसिडेंट के पद पर ये बहुत समय तक रह चुके हैं। 1950 टू 1962, कितने साल? 12 साल के लिए। He was re elected in 1957। 1957 में इनको दोबारा इलेक्ट किया गया था। Thus becoming the only Indian president to serve two terms. और पहले ऐसे इंडियन प्रेसिडेंट बनकर बन चुके हैं जिन्होंने दो, दो बार जो है प्रेसिडेंटशिप जो है लीडरशिप की है, यानी कि प्रेसिडेंट जो पोस्ट होता है उसको सर्व किया है। He was previously been a freedom fighter, ये फ्रीडम फाइटर भी रह चुके हैं and later served as president of Constituent Assembly which drafted Indian Constitution. उसके बाद ये प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, जिन्होंने जिस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जो है ड्राफ्ट किया था कौन सा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के। इनकी बर्थ डेट कब है? अक्टूबर टू 1904। उसके बाद died January 11 1966। Second prime minister of India Lal Bahadur Shastri, इस जिसको क्या कहते हैं फॉर his, इसको किस कारण जाना जाता है? For his environmental campaigns and his support for white revolution. Environmental campaigns यानी कि एनवायरनमेंट को स्वस्थ रखने के लिए इन्होंने कैंपेन्स चलाई थी और सपोर्ट करने के लिए, किसको सपोर्ट करने के लिए? वाइट रेवोल्यूशन। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वाइट रेवोल्यूशन क्या होता है, what is white revolution. और वाइट जो फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन है आपको उनका नाम भी बताना पड़ेगा, कमेंट सेक्शन में आपको आप मुझे बताएंगे। His slogan, इसका स्लोगन था, इसका नारा क्या था? जय जवान जय किसान। During the 1965 Indo Pakistan war, किस दौरान? जब 1965 इंडो पाकिस्तान वार हुआ था तब ये जय जवान जय किसान जो इनका नारा था ये फेमस हो गया था। अब एग्जामिनेशन में आ सकता है कि जय जवान जय किसान ये किसका स्लोगन था, किसने दिया था, तो आपका आंसर होना चाहिए Lal Bahadur Shastri. He ended the war by signing the, इन्होंने वार को एंड किया था, यानी कि इन्होंने जो जंग को between between Indo India and Pakistan उसको ख़त्म किया था एक एग्रीमेंट बना के। वो एग्रीमेंट क्या था? वो एग्रीमेंट था Tashkent agreement, but died a day later, but died a day later, और उसके बाद मौत वाक़ हुई थी। तो ताशकंद एग्रीमेंट जो है वो किन्होंने बनाया था? वो बनाया था लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा। उसके बाद मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई जो थे वो एक फेमस पॉलिटिकल लीडर थे, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया रह चुके थे। इनकी जन इनका जन्म हुआ था फरवरी 29 1896 में और अप्रैल 10 1995 में इनकी डेथ हो चुकी थी। इनको भारत रत्न भी मिला था। Bharat Ratna recipient Morarji Desai was a freedom fighter and served as, इनको रतन भारत रत्न मिला है मोरारजी देसाई को और इन्होंने prime minister as prime minister serve किया है 1977 till 1979। He had also been minister of home home affairs minister भी रह चुके हैं, FINANCE मिनिस्टर भी रह चुके हैं मोरारजी देसाई, याद रखना। He was initially part of Indian National Congress, पहले ये पार्ट थे किसके? इंडियन नेशनल कांग्रेस के। उसके बाद ये लेटर उन्होंने ज्वाइन किया जनता पार्टी के साथ। अब अगले दो तीन पॉलिटिशियन रह गए हैं, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे।
Thank you everyone. Hope आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.